Hey guys, Namaste, Welcome back to my channel तो guys, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ share करने वाली हूँ मेरा monson skincare routine तो guys, आप सोच रहोंगे कि मैं इतना ready steady हो कि skincare शूट करने वाली तो बिल्कुल भी नहीं guys क्योंकि मैंने इस वीडियो से पहले एक वीडियो शूट किया इसलिए मैं रेडी होके बैठी थी और मुझे लगा था कि चलो आज मैं जो अपना स्किन केर जो रूटीन है वो आपके साथ शेयर करती हूँ क्योंकि मैं वीक में एक दो बार थोड़ा स्किन केर फॉलो करती हूँ तो मुझे लगा कि आज वो आपके साथ शेयर करना चाहिए आपके लिए एजी हो जाएगा कि आपको कैसे अफॉर्डिबल रेंज में एक अच्छा स्किन केर फॉलो करना चाहिए आपके skin को अच्छा दिखाने के लिए तो guys हमेशा skincare routine जो है वो follow करनी चाहिए इसे क्या होता है ना हमारे skin बहुत ही healthy, glowy और young दिखती है अगर आप skincare follow नहीं करोगे तो आपकी जो skin है वो बहुत ज़्यादा dull, tired दिखेंगी बहुत जल्दी आपको बहुत कम age में fine lines की problems होने लगेंगी उसके बहुत ज़्यादा मतलब आपको बहुत issues हो सकते है skin के साथ, इसलिए मैं आपको बोलूँगी कि पूरे दिन में आपको अपने skin के लिए 10 मिनट निकालना होगा, 10 मिनट में आप अपना skincare follow करो और उसे आपको हमेशा follow करना है, आपको skincare change नहीं करना है, रोज रोज आपको नया नया skincare follow नहीं करना है तो आज मैं आपके साथ मेरा skincare routine share करने वाली हूँ, अगर आप interested हो तो इस वीडियो को पूरा देखेगा बहुत ज़्यादा helpful होने वाला है और गाइस मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मेरा skincare routine है वो बहुत ज़्यादा simple है, बहुत ज़्यादा affordable है क्योंकि मुझे skincare, मेरा skincare routine है मुझे personally बहुत ताम जाम वाला skincare पसंद नहीं है क्योंकि मैं मेरे अंदर इतना patience नहीं है यार कि मैं एक गंटा देड़ गंटा अपने skincare skincare को लेके बैठे रहूं तो मैं बहुत simple सा skincare फॉलो करती हूँ daily जो मैं skincare फॉलो करती हूँ वो तो 5 minute का होता है लेकिन आज मैं थोड़ा pack pack लगाऊंगी तो 10 minute का मेरा skincare हो सकता है वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको मेरे जो lip shade है उसकी बारे में मैं बताना चाहती हूँ क्योंकि जब भी मैं ये lip shade वेयर करती हूँ तो मुझे comment section में बहुत अच्छे comments आते है कि आपने कौन सा lip shade वेयर किया हूँ बहुत सारे like मैंने इस lipstick को चार-पांच वार वीडियो में वेयर किया और बहुत अच्छे-चे comments मुझे मिलते लोग बहुत पूछते हैं कि आप कौन सा lip stick वेयर करते हूँ तो मैं आज आपको बता देती हूँ कि मैं जो अभी lipstick वेयर की हूँ वो है ये purple का HD Matte Liquid Lipstick बहुत अच्छी lipsticks है ये और इसमें जो मेरा shade है वो है My First Family Drama नमबर है मेरा shade का 14 तो आप जाके purple से ये purchase कर सकते हो लिंक्स मैं provide कर दूँगी तो आप मेरे link के ठो भी जा सकते हो और ऐसे आप purple पे जाके आप ये shade को सर्च कर सकते हो और गाईज ये जो बहुत ही खुबसूरत सा pink pink मतलब like fuchsia pink kind of shade है तो अगर आप interested हो तो आप वहां से जाके purchase कर सकते हो तो चली इस वीडियो को ज्यादा लेंदी नहीं करते हो और मैं ज्यादा ग्यान और नहीं दूँगी like melt कर देगा तो इसे हम आसानी से एक wipes की help से आराम से wipe out कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर wipe जो use करूंगी वह है ये mama bear की तरफ से और इसे मैंने amazon से purchase किया था बहुत ही ज्यादा अच्छा है ये तो इसे मैं अच्छे से अपने जितने भी makeup है इसे मैं wipe कर रही हूँ आप देख सकते हो ये cleansing milk बहुत ही ज्यादा अच्छा है मेरे जो makeup को इसने बहुत अच्छे से like melt कर दिया था और बहुत अच्छे से remove भी हो गया एक बार में ही तो देख सकते हो आप कितना ज्यादा makeup था मेरे face पे तो मुझे इसे बहुत पसंद है देन मैं उसके बाद से scrub करूंगी स्क्रब के लिए मैं ये बायोटिक का product यूज कर रही हूं और यहां पर मैं थोड़ा सा water लूँगी और इसे अपने face पे अच्छे से spray करूंगी क्योंकि जो ये scrub है इसकी consistency जो है वो काफी ज्यादा थिक है इसलिए मुझे काफी ज्यादा water की जुरत पड़ती है तो आप देख सकते हो बहुत ही ज्यादा थिक है तो उसके बाद से मैं इसे अच्छे से अपने face को scrub कर ली हूं यहां पर clean water face को clean करके wet wipe से मैं इसे clean कर रही हूं अपने face को दिन उसके बाद से जो मैं use करूंगी वो है face wash और face wash के लिए मिरे बास दो option है यह एक ever youth का और plum का तो मैं यहां पर confused हूं कि मैं कौन सा face wash आज use करूं तो मैं यहां पर plum का face wash ही use करूंगी क्योंकि ever youth मैंने बहुत दिनों से use कर रहा था तो कर रही थी तो मुझे लगा कि चलो आज use कर लेते हैं तो आज मैं face wash से अपने face को अच्छे से clean करूंगी और यह face wash काफी ज्यादा अच्छा है पूरा वेगन है तो आप इसे ले सकते हो price थोड़ा सा हाई है लेकिन मतलब product काफी ज्यादा अच्छा है तो इसे मैं अच्छे से अपने face पे apply करने के बाद then again clean water की help से अपने face को clean कर लूँगी उसके बाद से जो मैं use करने वाली हूँ वो है यह face pack आप face sheet mask भी ले सकते हो और face pack भी ले सकते हो तो मैं यहाँ face pack ले रही हूँ बायोटीक की तरफ से क्योंकि sheet mask मैंने तीन दिन पहले ही apply किया था इसलिए मुझे लगा कि आज मैं face pack इसे apply कर लूँ अपने face पे तो यह d10 face pack है बायोटीक का fruit face pack बहुत ही ज्यादा अच्छा है और मुझे काफी ज्यादा पसंद है तो मैं इसे like week में एक दो बार apply कर लेती हूँ तो guys यहाँ पर मैं आपको मिलाती हूँ मेरे family के सबसे छोटे member से जो कि मुझे videos बनाते टाइम बहुत ज्यादा डिस्टरब करता है और अभी देखिया यह कितना डर रहा है मुझसे बहुत ज्यादा डिस्टरब करता है इसलिए मुझे लगा कि मैं आप लोगों को इससे मिला देती हूँ इसका भी बहुत शौक है कैमेरे पे आने का तो इसका शौक भी पूरा हो गया देन मैं यहाँ पे face pack जो है मैं अच्छे से अपने face पे स्प्रे कर रही हूं ताकि जो यह face pack है वह थोड़ा सा मेल्ट हो सके देन उसके बाद से हलका सा मसाज करते हुए मुझे इसे लाइक रिमूब करना है तो मैं यहाँ पे अपने face पे अच्छे से इसे मसाज कर रही हूं ताकि जो मतलब यह soft हो जाए उसके बाद से मैं इसे wipe कर दूँगी wet wipe की help से तो यह अच्छे से milt हो चुका है और मैं यहाँ पे wipes ले रही हूं और उसकी help से मैं इसे wipe करूँगी अच्छे से तो आप देख सकते हो अच्छे से और यह wipe मुझे काफी ज़्यादा पसंद है लाइक मैंने amazon पे बहुत ही कम प्राइज में इसे purchase किया था लाइक 120 और 140 में दो लिया था मैंने यह offer में था इसलिए उसके बाद से आपको अच्छे से इसे wipe कर लेना है दिन उसके बाद से clean water लेके आपको अपने face को पूरा अच्छे से wash करना है दिन उसके बाद से मैं टोनर लूँगी और यह है बायोटीक का टोनर और मैं टोनर ऐसे ही apply करती हूं hands पे लेके तो मैं अच्छे से अपने face पे इसे apply कर रही हूं उसके बाद से मैं मौश राइजर apply करूंगी तो मौश राइजर के लिए again अपने face पे apply कर ली हो और लिब बाम मैंने पहले ही apply कर लिया था तो लिब बाम भी मैंने बायोटीक का ही यूज किया था तो आप देख सकते हो कि एक अच्छा सा glow मेरे face पे आ चुका है तो आप यह skincare को week में दो बर follow कर सकते हो आपको मेरा यह वीडियो अगर अच्छा लग